Hello students, welcome to our channel Neet Larvals. आज हम Basic maths का सेकंड टॉपिक लेके आए हैं जो है Logarithm. Logarithm एक ऐसी चीज़ है जो टेंथ तक आप बहुत ज़्यादा डील नहीं करते, आप एलेवेंथ में ही मेनली Logarithm की बात करना स्टार्ट करते हैं। Logarithm बड़ा ही ईजी सा कंसेप्ट है, बस हमें क्या ध्यान रखना है, हमें Logarithm के कुछ मैथमेटिकल ऑपरेशंस ध्यान रखने होते हैं, उसके बेस पे हम इसकी बात कर पाते हैं। और इसको आपको कई बार यूज़ करना पड़ता है, जैसे आप ट्वेल्थ में क्वेश्चंस करते हैं एल आर सर्किट के, आर सी सर्किट के, और इसके अलावा आप जब न्यूक्लियर Physics में रेडियो एक्टिविटी के क्वेश्चंस करते हैं वहाँ Logarithm यूज़ होता है। chemistry में जब पीएच वाले क्वेश्चंस आप सॉल्व करते हैं वहाँ पे भी आपको Logarithm यूज़ होता है। तो जनरली स्टूडेंट्स में देखा गया है कि Logarithm को लेके काफ़ी प्रॉब्लम्स होती है, काफ़ी दिक्कतें आती है कि सर Logarithm क्या है समझ नहीं आ रहा, तो उसके लिए आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्प कर सकता है। क्या है ज़रा देखें। जैसे मेरे पास किसी भी नंबर की पावर होती है, एक्सपोनेंट होता है, लेट से सेवन का स्क्वायर, this is forty nine, ये मुझे पता है सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन होता है, बट अगर बड़े पावर्स की बात आ जाती है तो वहाँ पे मुझे निकालना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो उसके लिए हम उसे लॉग में कन्वर्ट करते हैं और लॉग टेबल्स हमें काम आती हैं उसको सॉल्व करने के लिए। तो देखते हैं ज़रा किस तरीके से रिप्रेजेंटेशन है। यहाँ पे n is equal to a to the power x, इस तरीके से मेरे पास एक नंबर है, number is n, a is called as base and x is called as exponent. तो अगर इस तरीके से है तो इसको मैं लॉग में कैसे रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, साथ साथ आप इस नंबर से देखते चले, आपको एग्जाम्पल से समझ आता जाएगा। जैसे base to the power exponent seven to the power two is the number which is forty nine. ठीक है, अब हम क्या कर रहे हैं, log of number to the base a is the exponent, log of forty nine to the base seven is two. ठीक है, तो ये इसका रिप्रेजेंटेशन है, बड़ा ही सिंपल सा रिप्रेजेंटेशन है। ठीक है, तो बस आपको ये याद रखना है कि number is equal to base to the power exponent अगर है तो वहां से मैं क्या बोलूँगा, लॉग कैसे लिखूंगा, लॉग लिखूंगा log of number to the power base, sorry number to the base is equal to exponent में जो भी था वो आपका इस साइड आ जाएगा। इस तरीके से हम लॉग को रिप्रेजेंट करेंगे। यहाँ पे a is a real positive number different than unity and is called base. तो किसी भी नंबर की आप पावर लिखेंगे, वन की पावर आप कितनी भी लिख लो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, टेन ट्वेंटी हंड्रेड वो वन ही रहने वाला है, इसलिए उसके बारे में यहाँ पे बात नहीं करेंगे। वन के अलावा अदर डिफरेंट देन यूनिटी आप किसी भी नंबर की पावर्स लेंगे तो वो आपको यहाँ पे पता चल जाएंगी। And x is called exponent, x को हम एक्सपोनेंट बोलते हैं, ये बात हम बात पहले ही कर चुके हैं।
फिर यहाँ पे n is a positive number, n is not a negative number. क्यों? क्योंकि आप अगर किसी भी नंबर का स्क्वायर, क्यूब या कोई भी पावर निकालते हो तो पॉजिटिव नंबर ही आने वाला है, तो n हमेशा पॉजिटिव ही होगा। A हमेशा पॉजिटिव होगा, बेस कभी भी नेगेटिव नहीं लेंगे हम, और a one कभी भी नहीं लेना है, वो चीज़ हम यहाँ भी देख चुके हैं। फिर इसको किस तरीके से हम एक्सप्रेस करते हैं, we say that logarithm of a number is the exponent by which base must be raised to get that number. The exponent by which base must be raised to get that number. तो बेस को आप किस एक्सपोनेंट से रेज करोगे ये नंबर लाने के लिए, इसे हम लॉग बोलते हैं। ठीक है, log of zero does not exist, यहाँ पे ज़ीरो नहीं हो सकता। किसी भी कंडीशन में आप किसी भी नंबर की कोई भी पावर लेंगे तो आपको ज़ीरो कभी भी नहीं मिलेगा। ठीक है, तो <clears throat> एक वो चीज़ ध्यान रखेंगे कि लॉग आपको कभी भी ज़ीरो के लिए आप लॉग डिफाइन नहीं कर पाएंगे। Logarithm of negative real numbers are also not defined. Negative real numbers का भी हम लॉग डिफाइन नहीं करते। बेस कभी भी आपको लॉग के साथ अगर बेस नहीं लिख के दिया है तो बाय डिफ़ॉल्ट जो बेस होता है हमारा वो होता है टेन। तो अगर आपको मैं ऐसे लिख के दे दूँ लॉग ऑफ फोर्टी नाइन, तो यहाँ पे अगर मैंने आपको बेस मेंशन नहीं किया है तो बाय डिफ़ॉल्ट आप जो बेस लेंगे वो लेंगे टेन। तो बेस अगर कभी भी मेंशन नहीं किया जाता है तो वो हम टेन लेके चलेंगे। ठीक है, तो ये बेसिक एक्सप्लेनेशन है कि लॉग होता क्या है, किस तरीके से उसका रिप्रेजेंटेशन है, वो ये है। इससे भी ज़्यादा हमारे लिए जो इम्पोर्टेंट है वो लॉग के कुछ मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस हैं, कुछ मैनिपुलेशंस हैं, इसके फॉर्मूले हैं कि लॉग को यूज़ किस तरीके से करना है, वो हमारे लिए सबसे इम्पॉर्टेंट है। हमें क्वेश्चंस में आएगा जब भी तो लॉग को यूज़ करके आपको कुछ मैनिपुलेशंस करने होंगे, वहाँ से आपको आंसर सिंप्लीफाई करना होगा। तो वो हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि क्या-क्या फॉर्मूले हैं, क्या-क्या आइडेंटिटीज़ हैं लॉग की। तो आपके पास log of m into n है तो आप उसको log m plus log n लिख सकते हैं। साथ में मैंने एक एग्जाम्पल भी लिया है, जैसे लेट से आपको log of 14 दिया है, अगेन बेस मेंशन नहीं है तो बेस हर बार 10 ही आप अज्यूम करके चलेंगे। तो log of 14 मुझे सॉल्व करना है, तो log of 14 को मैं 14 को लिख सकता हूँ टू इंटू सेवन, तो यहाँ पे मैं log of 2 plus log of 7 अलग अलग कर सकता हूँ। तो log of m n को आप लिख सकते हैं log m plus log n. Log of m divided by n can be written as log of m minus log n. जैसे log of 28 by 2 है तो log of 28 minus log 2, इस तरीके से मैं इसको रिप्रेजेंट कर सकता हूँ।
फिर उसके बाद ये वाली आइडेंटिटी बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, log of m to the power n is equal to log n log m। मतलब अगर नंबर के पास कोई भी पावर है यहाँ पे तो इसको आप बाहर ला सकते हैं सीधा सीधा, जैसे log ऑफ 9 है तो 9 को मैं लिख सकता हूँ 3 का स्क्वायर, और जो भी इसकी पावर है वो यहाँ पे बाहर आ जाएगी और इससे log से मल्टीप्लाई हो जाएगी। तो वो एक चीज़ ध्यान रखेंगे। उसके अलावा एल एन एम आपको ऐसा भी कई बार लिखा मिलेगा एल एन की टर्म्स में। तो एल एन क्या है, सिंपली लॉग में अगर आप बेस को ई ले लेते हैं, e is an exponential number, 2.718 इसकी वैल्यू होती है। तो अगर आप कभी भी लॉग के बेस में ई लेते हैं तो आप उसको सिंपली एल एन एम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और अगर आपको इसको बेस 10 में कन्वर्ट करना है तो आप कैसे करेंगे, 2.303 लॉग एम बेस 10। तो ये एक कन्वर्जन है। एल एन एम कई बार आपको देखने को मिलेगा, डिफरेंशिएशन इंटीग्रेशन में भी आपको फॉर्मूले में मिलता है। प्लस क्वेश्चंस जब आप करेंगे, जैसे रेडियो एक्टिविटी के क्वेश्चंस जब आते हैं तो वहाँ पे लॉग बेस ई में ही सारी बात चलती है, तो वहाँ पे एल एन करके हम सारी चीज़ें लिखते हैं, तो हमें पता होना चाहिए कि क्या है। इसके बाद और कुछ आइडेंटिटीज़ हैं, जैसे लॉग बी बेस ए है मेरे पास, तो लॉग बी बेस ए को मैं क्या कर सकता हूँ, मैं किसी और बेस में इनको कन्वर्ट कर सकता हूँ। जैसे मेरे पास आ, क्या है, एक बार पहले आइडेंटिटी से देख लेते हैं। लॉग बी बेस ए को मैं लिख सकता हूँ log b base c divided by log a base c. तो यहाँ पे बेस और नंबर दोनों को ही मैंने कन्वर्ट कर दिया है लॉग के टर्म में, और किसी एक नए बेस पे मैंने इनको रिप्रेजेंट कर दिया है। जैसे लॉग ऑफ 8 बेस 3 को मैं लिख सकता हूँ किसी भी नए बेस पे log 8 base 2 log 3 base 2। यहाँ पे बेस में 2 की जगह 10 भी ले सकता था, 7 9 जो मुझे अच्छा लगे वो मैं नंबर ले सकता हूँ। यहाँ पे आप जो नया वाला बेस है वो कुछ भी डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। फिर हमने अभी देखा था कि अगर नंबर की पावर हो तो वो बाहर आके लॉग से मल्टीप्लाई हो जाता है, लेकिन अगर बेस की पावर है कुछ तो वो जब बाहर आके मल्टीप्लाई तो होता है लेकिन वन अपॉन में होता है। जैसे बेस की पावर n है तो वो जब बाहर आएगा तो वो वन अपॉन एन बन जाएगा। यहाँ पे आप देखें log 5 बेस 8, 8 को मैं लिख सकता हूँ 2 का क्यूब, तो इसकी पावर जब बाहर आएगी तो वो 3 नहीं वन बाई थ्री हो जाएगी, ठीक है। तो वो एक चीज़ का ध्यान रखेंगे। Log of 1 to any base is always 0, ये भी हमें याद रखना है। Log a base a is always equal to 1। Log a base एक ऐसी चीज़ है, अब यहाँ पे देख सकते हैं जैसे log 7 base 7 is always equal to 1, क्योंकि 7 की पावर 1 ही मुझे 7 देने वाला है, तो log a base a आपके पास हमेशा 1 होगा। अब वहाँ पे आप बेस चाहे जो ले लें, आप एल एन ए, आपको अगर एल एन ई पूछ लिया तो ये भी 1 हो जाएगा। ये हमेशा अगर नंबर और बेस सेम है, लॉग 10 पूछ लिया ये अभी आपके पास वन हो जाएगा। तो अगर नंबर ऑफ बेस सेम है तो आप हर बार उसकी वैल्यू वन बताएंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे मैंने कुछ स्टैंडर्ड वैल्यूज़ लिखी हैं जो आपको क्वेश्चंस में काम आ सकती हैं। हालांकि आजकल कोई भी आपसे ये एक्सपेक्ट नहीं करता कि आप लॉग की वैल्यूज़ याद रखें, बट स्टिल अगर हमें याद हैं तो हमारे पास एक एडेड एडवांटेज होता है। लॉग टू की वैल्यू होती है zero point three, log three की वैल्यू होती है zero point four seven, log five की वैल्यू zero point seven, L N two की वैल्यू होती है zero point six nine, L N three की value one point zero nine, L N five की वैल्यू one point six. In fact आप दो भी याद रखेंगे तो भी अपना काम चल जाता है, बहुत ज़्यादा कोई नहीं पूछता आपसे लॉग की वैल्यूज़। इसके अलावा ये अगर आप याद रखें तो ये ज़्यादा अच्छा है आपके लिए। ई की वैल्यू हमने देखी थी पहले, ई की वैल्यू कितनी होती है हमारे पास two point seven one eight. इसके बाद वन बाई ई की वैल्यू आपको काम आती है। जैसे जैसा मैंने बोला एल आर सर्किट या आर सी सर्किट की आप जब बात करेंगे तो वहाँ वन बाई ई का एक्सप्रेशन आपको देखने को मिलेगा। तो one by E is equal to zero point three seven and one minus one by E is equal to zero point six three. मतलब सिंपली वन में से ज़ीरो पॉइंट थ्री सेवन माइनस करूँगा तो मेरे पास ज़ीरो पॉइंट सिक्स थ्री ही आने वाला है। तो वन बाई ई की वैल्यू होती है ज़ीरो पॉइंट थ्री सेवन और one minus one by E की वैल्यू होती है ज़ीरो पॉइंट सिक्स थ्री। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो हम याद रखेंगे तो हमें लॉग के क्वेश्चंस करने में काफ़ी हेल्प इनसे मिल सकती है। यहाँ पे मैंने कुछ क्वेश्चंस लिए हैं, क्वेश्चंस बड़े ही सिंपल हैं और ये मैंने एक्चुअल क्वेश्चंस में से कुछ ना कुछ चेंज करके उनसे मैंने ये निकाला है। तो ज़रा देखें इनको किस तरीके से सॉल्व करना है। अगेन वही, पहले आप एक बार स्क्रीन पॉज करके सॉल्व करने की कोशिश करें, उसके बाद मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा। ठीक है, चलिए देखते हैं सॉल्यूशन क्या है। Log 27 to the base 81, तो 27 को क्या लिख सकता हूं मैं, 3 टू द पावर 3, 3 का क्यूब होता है 27 और 3 की पावर 4 हो जाएगी हमारे पास 81। तो यहाँ से हमें पता है जो भी नंबर की पावर होती है वो बाहर आके मल्टीप्लाई हो जाती है और जो बेस की पावर आती होती है वो बाहर आके वन अपॉन में मल्टीप्लाई हो जाती है। तो ये मेरे पास हो जाएगा 3 log 3 base 3 to the power 4। एक स्टेप और लिख लेते हैं। तो यहाँ से जो बेस की पावर है वो कुछ इस तरीके से बाहर आ जाएगी, log 3 बेस 3 मेरे पास बच जाएगा और log 3 बेस 3 मुझे पता है 1 होने वाला है, तो इसकी वैल्यू सिंपली मेरे पास आ जाएगी थ्री बाई फोर। ठीक है, तो ये इस तरीके से आपको सॉल्व कर सकते हैं लॉग के क्वेश्चंस। फिर उसके बाद यहाँ पे एक और क्वेश्चन दिया गया है मुझे that one by thirty two is equal to e to the power minus a x, you have to find x. तो यहाँ पे लॉग तो आपको ठीक है सॉल्व करना ही है, उसके अलावा थोड़ा सा पावर्स का भी हमें समझ आना चाहिए कि पावर्स ऊपर नीचे होती हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं तो वहाँ पे उनको किस तरीके से डील करना है। तो ज़रा देखते हैं क्या करना है। वन बाई थर्टी टू को मैं लिख सकता हूँ thirty two to the power minus one is equal to e to the power minus x.
लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप में मैं क्या करने वाला हूँ, मैं पूरी इक्वेशन का लॉग लूंगा to the base e। Log to the base e को मैं लिखूंगा ln thirty two power minus one is equal to ln e to the power minus a x। अब मुझे पता है अगेन थर्टी टू की पावर माइनस वन है तो इसको मैं बाहर ला सकता हूँ, सॉरी मुझे पता है थर्टी टू की पावर माइनस वन है तो इस माइनस वन को मैं बाहर ला सकता हूँ, तो मेरे पास क्या हो जाएगा, minus one L N thirty two is equal to e to the power minus a x में से भी माइनस ए एक्स को मैं बाहर ला सकता हूँ, एल एन ई बच जाएगा, L N e will be equal to one, क्योंकि ये ultimately log e to the base e है तो वो वन हो जाएगा। एक तो माइनस साइन मैं कैंसिल कर सकता हूँ, तो मैं यहाँ से लिख सकता हूँ that L N thirty two is equal to a x times one. तो यहाँ से मुझे क्या चाहिए था, x की वैल्यू चाहिए थी, तो वो मेरे पास आ जाएगा L N thirty two by a, a is a constant number, उसकी टर्म से मैं x की वैल्यू निकाल पाया, जो हुआ L N thirty two by a. अच्छा, L N thirty two, thirty two देख के भी मुझे कुछ याद आ रहा है। थर्टी टू क्या है, थर्टी टू क्या है, टू की पावर में कुछ बनता है, टू की पावर फाइव इज थर्टी टू, तो इसको मैं फर्दर सिंप्लीफाई कर सकता हूँ चाहूँ तो। थर्टी टू को मैं लिख सकता हूँ two to the power five by a, और यहाँ से मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ से मैं इसको लिख सकता हूँ x will be equal to five L N two by a. तो ये मेरा फाइनल आंसर आ जाएगा इस क्वेश्चन का। x की वैल्यू मेरे से पूछी गई थी, वो मैंने बता दी है five L N two by a. तो थोड़ा सिंप्लीफाइड फॉर्मेट है। अब यहाँ पे अगर आपको ए क्वेश्चन में दे दिया जाए, एल एन टू की वैल्यू दे दी जाए, वैसे एल एन टू की वैल्यू ज़ीरो पॉइंट सिक्स नाइन हमने यहाँ पे लिखी थी, आप ये वैल्यू अगर याद रखते हैं तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि क्या आंसर होना चाहिए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। एक क्वेश्चन और है हमारे पास। इस क्वेश्चन में क्या करना है, यहाँ पे हमें बोला गया है कि e to the power minus a x by e to the power minus three a x की वैल्यू है e के बराबर, we have to find x। तो देखते हैं ज़रा क्या करेंगे। e to the power minus a x, अच्छा e to the power minus three x को मैं ऊपर लाऊंगा तो क्या हो जाएगा, e to the power plus three a x हो जाएगा इज इक्वल टू ई। तो e की पावर्स अगर मैं ऐड करूंगा, कोई भी नंबर अगर मल्टीप्लिकेशन में है मेरे पास इस तरीके से, ये दो नंबर्स मल्टीप्लाई हो रहे हैं तो पावर सिंपली ऐड हो जाएंगी, तो ये मेरे पास हो जाएगा minus a x plus three a x is equal to e to the power one. आपको पता है पावर्स इक्वेट कर रहे हैं हम, तो हम सिंपली क्या लिख सकते हैं, अच्छा minus a x plus three a x will be equal to e to the power two a x is equal to e to the power one. So we can say that two a x is equal to one and x will be equal to one by two a.
ठीक है, तो ये आपके पास x की वैल्यू आ जाती है। अगेन ये एक आंसर है। इस तरीके से आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। इस तरीके के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे जब भी लॉग की बात आती है। ठीक है, फिर एक और क्वेश्चन है हमारे पास। अगेन इसको अपने आप से सॉल्व करने की कोशिश करें पहले, फिर उसके बाद हम देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या होने वाला है। यहाँ पे मुझे दिया है सेवन की पावर में इस बार लॉग है इज इक्वल टू एक्स। तो क्या करें, अगेन काम वही करेंगे जो करते आए हैं। क्या, taking log both sides. Both sides अगर मैं लॉग लूंगा, log of seven to the power log forty nine base seven is equal to log x. ठीक, यहाँ पे मैं लॉग लेता हूँ टू द बेस सेवन। वो थोड़ा सा मेरे लिए कन्वीनियंट है क्योंकि नंबर सेवन ही है, तो मुझे लगा कि शायद लॉग सेवन लेने से मुझे फ़ायदा होगा, तो मैंने सेवन बेस पे लॉग ले लिया। बेस में कोई भी सिलेक्ट कर सकता हूँ मेरी मर्ज़ी से, वो मेरी चॉइस होती है। अब आप यहाँ पे देखें तो log forty nine base seven ultimately है क्या, सेवन की पावर में है। तो जब भी मैं इसको सॉल्व कर रहा हूँ तो मैं बाहर इसको मल्टीप्लाई कर सकता हूँ सीधा सीधा, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, log forty nine base seven into log seven base seven is equal to log x base seven. Log seven base seven will be equal to one. Forty nine base seven, forty nine को क्या लिख सकता हूँ मैं, सेवन स्क्वायर। तो देखिए ज़रा, log of seven square base seven, ये हो गया मेरे पास one is equal to log of x base seven. Again two बाहर आ जाएगा मेरे पास, तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ twice of log seven base seven is equal to log x base seven. Log seven base seven कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो ये मेरे पास हो जाएगा two is equal to log x base seven. यहाँ से अगेन मैं अगर लॉग को नंबर में कन्वर्ट करता हूँ, हाँ ये और चीज़ हम देख सकते हैं कि अगर हमने ये तो देखा था कि यहाँ से यहाँ कैसे जाना है, लेकिन यहाँ से यहाँ कैसे जाएंगे वो भी ज़रा देखें। Log n to the base a is equal to x है, तो आपके पास आप हमेशा क्या करेंगे, आपको अगर लॉग को किसी एक्सपोनेंट में कन्वर्ट करना है तो यहाँ से मैं क्या कर सकता हूँ, a to the power x will be equal to n। ये इधर लाएंगे, इसकी पावर में एक्सपोनेंट को लिखेंगे और वो आपके नंबर के बराबर हो जाएगा। वही चीज़ हम यहाँ पे करने वाले हैं, ज़रा देखिए कैसे। हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लिख सकते हैं seven to the power two will be equal to x. तो यहाँ पे x की वैल्यू मेरे पास कितनी आ जाती है, फोर्टी नाइन। ठीक है, तो दोबारा से देखें एक बार, जो बेस था उसकी पावर में एक्सपोनेंट चढ़ा दिया तो हमारे पास ये नंबर फ्री हो गया। Seven to the power two is x which is equal to forty nine. ठीक, तो यहाँ पे एक और बड़ी काम की चीज़ मिली, ये अब देखिए फाइनली x की वैल्यू क्या आई, 49 के बराबर। मतलब अगर किसी भी नंबर के पावर में लॉग है और लॉग का बेस वही नंबर है तो मैं बड़ा इजीली बोल सकता हूँ कि यहाँ से जो रिजल्ट आने वाला है वो वही आएगा जो लॉग के अंदर नंबर था। ठीक है, तो ये बड़ा ही एक स्टैंडर्ड रिजल्ट है, इसको आप इस तरीके से ध्यान भी रख सकते हैं। Log, uh, a to the power log x base a है तो आंसर हमेशा x होने वाला है। जैसे इसका एक और एग्जाम्पल मैंने यहाँ से लिया है, अगेन एक क्वेश्चन से ही मैंने ये उठाया है, ये मैनिपुलेशंस में आपको काम आता है। E to the power minus lambda L N two है, तो पहले तो मैं माइनस लैम्डा को टू की पावर में डाल सकता हूँ, तो L N two to the power minus lambda हो गया। अब e to the power L N two to the power minus lambda, तो L N is basically what, log to the base e, तो ई की, अ, पावर में जो लॉग है उसका बेस सेम है, तो यहाँ पे जो मेरे पास वैल्यू आ जाने वाली है वो क्या आ जाएगी, two to the power minus lambda. तो अगर आपको इस तरीके से कभी मिलता है, इनफैक्ट आप इसको एज एन आइडेंटिटी यूज़ कर सकते हैं। तो आप जब आइडेंटिटीज लिखते हैं वहाँ पे आप उसको ऐड कर सकते हैं। मैंने इसलिए नहीं लिखा क्योंकि हमें एक बार इसे प्रूव करना था, यहाँ पे हमने इसको प्रूव किया है, उसके बाद हम इसको एज एन आइडेंटिटी यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आपके सारे बेसिक ऑपरेशंस हैं लॉग के, किस तरीके से उसको सॉल्व करना है। अगेन ध्यान रखिएगा, लॉग क्या है उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि लॉग के कैलकुलेशंस कैसे होते हैं। यहाँ पे जो हमने लॉग के क्वेश्चंस लिए हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ से आप अगर इनको प्रॉपरली स्टेप बाय स्टेप समझते जाएँगे तो लॉग के हर एक क्वेश्चन आप कर पाएँगे। इसलिए स्टार्टिंग में लिखा है कि अगर आपने ये वीडियो अच्छे से देखा है और सारे कैलकुलेशन समझे हैं तो लॉग की कैलकुलेशंस में आपको कभी दिक्कत नहीं आएगी, आप हमेशा लॉग के क्वेश्चंस बहुत ईजीली सॉल्व कर पाएँगे। तो इतना ही है लॉग में, आप देख सकते हैं बहुत छोटा सा टॉपिक है, लॉग कोई बहुत बड़ा टॉपिक नहीं है, इतने से में फिनिश हो जाता है। That's it for log, that's it for today. फिर आगे मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू। और अगर आपको चैनल अच्छा लगा है, आपको अगर वीडियो अच्छा लगा है, चीज़ें कुछ समझ आई हैं, तो please like, share and subscribe the channel. Thank you.